आज की क्लास में 60 वर्ड्स को पढ़ेंगे हम लोग। ये 60 शब्द ऐसे हैं जो तीन हिस्सों में हैं। एक है जो बहुत छोटे हैं, जो वाक्य में थोड़ी सी जगह लेंगे, एक है जो थोड़े से मीडियम है और एक है जो थोड़े से बड़े हैं। अब ये तीनों का कॉम्बिनेशन अगर आपके पास स्टॉक में रहेगा तो आप आसानी से ट्रांसलेशन कर पाएंगे। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा और चलिए क्लास को शुरू करते हैं। जब से या कब से, जब भी आप अपने हिंदी वाक्य में यूज करते हैं, अंग्रेजी में सिंस वर्ड का यूज किया जाता है। तुम उसे कब से जानते हो? Since how long you know him, since how long you know him. के अंदर इस्तेमाल करते हैं विदीन। जब आप लिमिट्स को सेट करते हैं, चाहे वो समय का हो, चाहे वो दिन का हो, चाहे वो किसी काम का हो, बेसिकली लिमिट्स में बांधना, वहां पर विदीन वर्ड का यूज करते हैं। अपनी हद के अंदर में रहो, स्टे विद इन योर लिमिट्स। अपनी हद में रहो, अपनी हद के अंदर रहो, स्टे विद इन योर लिमिट्स। पसंद इस्तेमाल करते हैं शब्द लाइक का। मुझे ये ड्रेस पसंद है, आई लाइक दिस ड्रेस। मुझे ये ड्रेस पसंद है, आई लाइक दिस ड्रेस। उन्हें इस्तेमाल करते हैं शब्द देम का, T H E M them. उन्हें बुलाओ, कॉल देम। अब यहां पर समझने वाली बात यह है कि देम का इस्तेमाल आप कब करेंगे समझना होगा। देम जो है वो एक से ज्यादा व्यक्ति के लिए यूज होता है, प्लस आप किसी को बोल रहे हैं किसी ग्रुप को बुलाने के लिए, राइट। तो यहाँ पे तीन बंदों का पूरा गेम होता है। तो ऐसा कोई सीन बन रहा हो तो आप देम वर्ड का यूज करते हैं। बारे में इस्तेमाल करते हैं शब्द अबाउट का। मुझे अपने बारे में बताएं, tell me about yourself, tell me about yourself. के बाद इस्तेमाल करते हैं शब्द आफ्टर का। एक घंटे के बाद आफ्टर एन आवर, एक घंटे के बाद आफ्टर एन आवर। क्या इस्तेमाल करते हैं शब्द व्हाट का। क्या यूज करते हैं? व्हाट वर्ड का यूज करते हैं। तुम क्या कर रहे हो? व्हाट आर यू डूइंग. तुम क्या कर रहे हो? व्हाट आर यू डूइंग. कौन सा या कौन से इस्तेमाल करते हैं शब्द विच का। याद रखिएगा विच जो वर्ड है इसका इस्तेमाल जो है आप हमेशा चॉइसेस पूछने के लिए करते हैं, यानी कि सामने वाले की पसंद के बारे में अगर आप पूछना चाहते हैं या पूछ रहे हैं तो आप जो है चॉइस जब पूछ रहे हैं तो विच का यूज करते हैं। जैसे कौन सा तुम्हारा है, विच इज योर्स। कौन सा तुम्हारा है, विच इज योर्स। से इस्तेमाल करते हैं वर्ड देन का। अंग्रेजी में दो वर्ड है, एक है देन, एक होता है दैन। इसमें बहुत कंफ्यूजन रहती है लोगों को। तो जिस स्पेलिंग में आपको ए दिख जाए उसको देन पढ़ते हैं, और इसी जगह पर जहां पर ई दिख जाए, सेम ए की जगह पर ही अगर ई लिखा हुआ दिखे तो उसको देन पढ़ते हैं, ठीक है।
रोहन रिया से लंबा है, Rohan is taller than Riya. अब देन का इस्तेमाल जो है वो हमेशा कंपैरिजन के लिए होता है, देन का इस्तेमाल, ठीक है। ए वाला जो है, ए वाला जो अभी पढ़ा रही हूं, उसका इस्तेमाल हमेशा कंपैरिजन यानी तुलना करने के लिए होता है। तुलनात्मक तरीके से हम इसका इस्तेमाल करते हैं। दो सिचुएशन हो, दो इंसान हो, दो ही, दो कोई भी चीजें हो जिसका कंपैरिजन बेसिकली आप करना चाहते हैं, तुलना बेसिकली करना चाहते हैं, तो आप देन वर्ड का यूज करेंगे। नीचे इस्तेमाल करते हैं शब्द डाउन का। ये नीचे गिर गया, इट फेल डाउन। यह नीचे गिर गया, इट फेल डाउन। रोज इस्तेमाल करते हैं शब्द एवरी का। किसका यूज करते हैं? एवरी। मैं रोज स्कूल जाता हूं, I go to school every day. I go to school every day. नहीं इस्तेमाल करते हैं नॉट। मेरे पास नहीं है, आई डू नॉट हैव। मेरे पास नहीं है, आई डू नॉट हैव। यह इस्तेमाल होता है दिस वर्ड का, T H I S, this. यह मेरा पेन है, दिस इज माई पेन। यह मेरा पेन है, दिस इज माई पेन। प्राप्त करना या किसी चीज को ढूंढना, इस्तेमाल करते हैं शब्द फाइंड का, एफ आई एन डी, फाइंड। इसे प्राप्त करो या इसे ढूंढो, दोनों ही, दोनों ही सूरतों में आप इस्तेमाल करेंगे फाइंड इट। लंबा इस्तेमाल करते हैं शब्द लॉन्ग का। कुर्सी के लंबे पैर थे, the chair had long legs. जैसे कुछ चेयर्स होती है ना जो नॉर्मल हम अपने घरों में यूज करते हैं, नॉर्मल सा उनका लेग्स होता है, चार लेग्स है ना। आप कभी कैफेज वगैरह में जाते हैं, जब क्लब वगैरह में, लाउंज वगैरह में जाते हैं, तो आपने देखा होगा कि बड़ी हाइट वाली चेयर्स होती है तो उनके लेग्स बहुत लंबे होते हैं, राइट। तो कुर्सी के लंबे पैर थे, वो यहाँ पर लेंथ की बात हो रही है। सबसे इस्तेमाल करते हैं शब्द मोस्ट का। मेरे पास सबसे सुंदर ड्रेस है, I have the most beautiful dress. I have the most beautiful dress. वहां इस्तेमाल करेंगे शब्द देयर का। वहां मेरा बैग है, देयर इज माई बैग। से आगे इस्तेमाल करेंगे अहेड ऑफ। मेरे आगे चलो, वॉक अहेड ऑफ मी। मेरे आगे चलो या मेरे से आगे चलो, वॉक अहेड ऑफ मी। के अनुसार इस्तेमाल करते हैं एज पर का। नियम के अनुसार आपको एक हेलमेट पहनना चाहिए। As per the rule you should wear a helmet. As per the rule you should wear a helmet. Upon इस्तेमाल करते हैं के ऊपर के जगह पर। कहां पर यूज करते हैं? के ऊपर के जगह पर अपॉन वर्ड का यूज करते हैं। मेज के ऊपर फूलदान रखो, put the vase upon the table. Put the vase upon the table.
विपरीत इस्तेमाल करते हैं उल्टा या अनलाइक का, मतलब एक जैसा ना होना, अलग होना, ठीक है, तो इस्तेमाल करते हैं हम अनलाइक का। मैं आपके विपरीत बहुत ईमानदार हूं। यह बात आप किसको कहेंगे? जिसको आपको लगता है ना कि वो ईमानदार नहीं है और आप ईमानदार हैं, वो बेईमान है और आप ईमानदार हैं, तो आप उसके विपरीत हुए ना, आपका नेचर कैसा हुआ, उसका उल्टा हुआ आपका नेचर। इसीलिए हमने ये यहाँ पर इस्तेमाल किया क्या कि I am very honest unlike you, I am very honest unlike you, ठीक है। विपरीत जहां पर यूज होगा वहां पर इसको यूज कर लेंगे। के माध्यम से इस्तेमाल करते हैं शब्द थ्रू का। किसका यूज करते हैं? थ्रू वर्ड का यूज करते हैं। वह दरवाजे के माध्यम से या दरवाजे से अंदर आया। He walked through the door, he walked through the door. जब तक इस्तेमाल करेंगे शब्द टिल का, T I double L till, है ना। यहां पर एक आप कंडीशन देते हैं कि जब तक ऐसा नहीं होगा ऐसा होगा, ठीक है। डॉक्टर के आने तक इंतजार करें, wait till the doctor comes, wait till the doctor comes. के बिना इस्तेमाल करते हैं शब्द विदाउट का। क्या यूज करते हैं? विदाउट वर्ड का यूज करते हैं। के बिना विदाउट वर्ड का यूज करते हैं। जब भी कोई चीज के बिना हो, किसी चीज के बिना की अगर आप बात कर रहे हो, किसी चीज के बिना के बारे में आपको बात करनी हो, तो आप विदाउट वर्ड का यूज करते हैं। मैं चीनी के बिना या मैं बिना चीनी के दूध नहीं पी सकता या मैं चीनी के बिना दूध नहीं पीता। I can't drink milk without sugar, I can't drink milk without sugar. के लायक इस्तेमाल करते हैं शब्द वर्थ का। तुम कुछ भी के लायक नहीं हो, यू आर वर्थ नथिंग। की ओर इस्तेमाल करेंगे शब्द टुवर्ड्स का। मैं रेलवे स्टेशन की ओर जा रहा हूं, I am going towards the railway station. Under नीचे। चूहा टेबल के नीचे है, the mouse is under the table. बारे में एज टू का यूज करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि मुझे कहां जाना है? Can you tell me as to where to go. के साथ इस्तेमाल करेंगे अलोंग विथ का। क्या तुम मेरे साथ आ सकते हो? Can you come along with me, can you come along with me. इसके अलावा इस्तेमाल करते हैं शब्द अपार्ट फ्रॉम का। किसका यूज करते हैं? अपार्ट फ्रॉम। मेरे पास इसके अलावा कुछ और पैसे हैं। I have some more money apart from this, apart from this. Clear? तो चलिए, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने पढ़े 60 ऐसे वर्ड्स जो आपको ट्रांसलेशन में बहुत हेल्प करेंगे। इनका स्टॉक आपके पास होना ही चाहिए। इनको आप आइडेंटिफाई करके अलग अलग से स्टॉक बना के नहीं रख सकते कि हाँ ये ये वाले वर्ड्स है, ये ये वाले कैटेगरी में आते हैं। रैदर आपको इनकी जरूरत कभी भी कहीं पर भी अंग्रेजी बोलते वक्त पड़ सकती है। सो, एक होता है ना, एक हमारा सेफ एक हमारा मतलब इमरजेंसी फंड जैसा कि हाँ चलो यहाँ पर हम रखते हैं कुछ पैसे जब जरूरत पड़ेगी, एकदम इमरजेंसी होगी तब यूज करेंगे। तो ये वाला वो वाले शब्द हैं आपकी भाषा की तिजोरी के शब्द हैं। तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताना। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर देना। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर दीजिएगा। इसके अलावा हमारी कोर्सेज हैं, स्पोकन इंग्लिश की कोर्स है, इंग्लिश रीडिंग की कोर्स है, ग्रामर की कोर्स है, राइटिंग की कोर्स है, साथ ही हमारी ई बुक्स भी अवेलेबल हैं। कहां पर ये सब कुछ अवेलेबल है हमारी ऐप Sanreeti English Academy पर। ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिलती है, वहां पे जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए, न्यू स्टूडेंट पर क्लिक करके रजिस्टर करिए अपने आप को, नाम, नंबर, ईमेल आईडी वगैरह डाल करके। फ्री कोर्स भी डाल रखी है, पेड कोर्स भी डाल रखी है, दोनों में से जिस कोर्स को करने की आपकी इच्छा है आप करें और आराम से अंग्रेजी सीखें। इसके अलावा ये वाला नंबर है जिस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज करके पता कर सकते हैं कि आपको कौन सी कोर्स लेनी चाहिए या फिर कोई दिक्कत अगर आती है तो इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप मैसेज के जरिए। हमारी ई बुक्स इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं, तो ये पीडीएफ वाली किताबें हैं, इनको आप डाउनलोड जरूर करें और, और आपको ही डाउनलोड करना पड़ेगा तो आप डाउनलोड करके इनको अपने पास जरूर रखें। व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन कर लिया करें ताकि रोज जो यूट्यूब पर क्लास आती है वो सीधे आपको आपके मोबाइल पर मिल जाती है और आप आसानी से क्लासेस को ज्वाइन करके अंग्रेजी सीख सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, यानी कि कल। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.